ऐसी विचारदारा जो हमें कमजोर बनाती हो, जो इंसान इंसान में भैर पैदा करती हो, जो उचनिच की भावना पैदा करती हो, ऐसी सड़ी गली विचारदारा को अब खत्म करने का समय आ गया है। जातियां कुद्रत ने नहीं बनाई, जातियां इन चलाक इंसान में बनाई अपने फायदे के लिए, जिन इस्थानों पर वो कोरोडो लोग इखटा होते हैं, उन्हीं इस्थानों पर हमारे कोरोडो लोग बहुत द्धम की दीखसा लेने के लिए इखटे होगे। देश के जितने स्टेडियम हैं, जितने प्ले ग्राउंड्स हैं, जितने अंबेटकर भावन हैं, जितने कबीर भावन हैं, जितने रविदास भावन हैं, जितने बहुत दविहार हैं, हम सारे के सारे कमुनिटी हॉल हैं, हम एक साल पहले बुक कर लेंगे 2024 में। एक हिस्ट्री का इस्टूडेंट होने के नाते, मैंने जो इतिहास को पढ़ा है, लगबग चार हजार साल पहले जब भारत में आरियन्स आए, उससे पहले दुनिया में तीन सबसे पुरानी शब्वताएं थी, जिन में से एक सब्वता थी, मैसो पुटामिया की सब्वता, जो इराक के अंदर दजला और फरात नदियों के बीच बसती थी, दूसरी सब्वता एजिप्ट की सब्वता थी, और तीसरी सब्वता भारत की हडपा संस्कृती है, सिंदु घाटी की सब्वता थी, पुरे दुनिया के अंदर जातिया नहीं हैं, और सिंदु घाटी की सब्वता के समय भारत में भी कोई जातिया नहीं थी, फिर आरियंस भारत में आये, और उन्होंने यहां के भोले बाले लोगों के भोले पन का नजाज पाइदा उठा कर, उनका सब कुछ छीन कर, उनको गुलाम बनाया, लेकिन उनके मन में एक डर था, कि यहां के जो इंडियन ओरिजिन्स हैं, मूल लिवासी उनकी संख्या इतनी जादा है, और जो आरियंस विदेश से आये थे, उनकी संख्या कम है, तो जिस दिन भारत के लोगों को समझ आ गई, वो अपने हक अधिकार वापस ले लेंगे, इसलिए उन्होंने एक शडियन तर करके, भारत के मूल लिवासियों में जातियां बना दी, और उनको जाती के अधार पे, हजारों जातियों में बाड़ दिया, और उसमें इतनी कुरूतियां थी, जैसे जो भारत के मूल लिवासी थे, उनको सुद्र बना दिया, जो चार बढ़नों में समाज को बाटा, और सुद्रों के पढ़ने लिखने पर धार्मिक बंदिस लगा दी, सुद्रों के ग्यान प्राट करने के रास्ते पर धार्मिक बंदिस लगा दी, जिसकी वज़े से हमारे देश के 88% लोग जिनको सुद्र बन में रखा, वो सब कमजोर दीन हिन हो गए, और हजारों साल तक गुलाम रहे, लेकिन कुछ हजार एक साल के बाद ही, उनकी कुरूतियों से बाहर निकलने के लिए एक बहुत बड़ी करांती हुई, इसलिए पुरे दुनिया के सबसे पुराने करांती कारी के तोर पर अगर बात की जाए तो वो दुनिया में तथाकत बुद्ध हैं। जोनों ने उस समय समाज की बुराईयों के खिलाब बहुत बड़ी करांती करके, एक संगवादी विचारधारा, एक संगवादी विचारधारा सब को साथ लेके चलने वाली विचारधारा को जन्म दिया। और उसके बाद भारत का विकास सुरू हुआ और भारत सोने की चिडिया कह राया। मौरेवंस के अंतिम समराट ब्रेदरत के सेनापती पुसमित सुंग ने छल कपट से राजा ब्रेदरत की हत्या की और उसके बाद पूरे भारत के अंदर मैनमार से लेके काबल कंदार तक भारत था। 84,000 बौद मठों को निस्ते नाबूद किया। पूरे भारत के अंदर ढून ढून के बौद बिक्षों की अतियाई करवाई और उसके बाद सोशन पे अधारित, छल कपट पे अधारित, अन्याय पे अधारित, विसमतावादी, विचार धारा को फुनर स्थापित किया। उसके बाद से ही भारत लगातार कमजोर होता चला गया। उसी विचारदारा को डॉक्टर बाबा से बंबिट कर इतने आगे लेकर आए कि उन्होंने भारत को बौद में बनाने का सपना देखा। 14 अक्टूबर 1956 को जब उन्होंने बौद धम की दिक्सा ली तो उनका सपना था कि अब मैं भारत को बौद में बनाऊंगा। लेकिन एक महिना बाइस दिन के बाद ही उनका मापनिर्मान हो गया। और वो बाबा साहिब का जो सपना था भारत को बौद में बनाने का सोशन्ड मुक्त समाज की स्थापना करने का वो सपना सपना रहे गया। इस बीच अने को हमारे समाज के अने को नेता आए समाज सुधारक आए जिन्होंने बाबा साहिब के सपने को साकार करने का कुछ प्रियास किया जिनमें पहले अगर कोई थे जिसको स्विकार करते हैं तो वो बुद्प्रिय मौरे थे उनके जाने के बाद उसी सपने को शाकार करने की कोशिस मानवर कांसिराम साहब ने की लेकिन उनके जाने के बाद पूरा वेक्यू में कोई नेत्थ समास को नहीं मिला और वो बाबा साहिब का बौद्दम भारत के निर्मान का सपना सपना रह गया 14 एक्टुबर 2020 को मैं नागपुर दिकसा भूमी गया और दिकसा भूमी को नमन करके जब मैं बाबा साहिब की परतिमा को नहार रहा था तो मुझे ऐसा लगा कि जैसे बाबा साहिब मुझे ये कह रहे हो कि ये जो हमने सपना देखा था क्या ये सपना सपना रह जाएगा क्या भारत में कोई नेतब तो देने के लिए तैयार नहीं है अगर बुदिजम से अच्छा कोई दूसरा मार्ग है तो दूसरा अपना लो और अगर आप कहते हो सर्वत्तम मार्ग बुदिजम है को पूरे देश में फैलाने के लिए आपनों क्या कर रहे हूँ वही मैंने संकल्प लिया कि हम बाबा साहिब के बच्चे हैं बाबा साहिब की संतान है हम अपने जीवन का अब जादा तर समय बाबा साहिब के उस सपने को साकार करने पर लगाएंगे और भारत को बौध्दे में भारत बनाने का हमने संकल्क लिया और वही पर ये भी संकल्क लिया कि आने वाले पाँ साल के अंदर हम भारत में कम से कम दस करोड लोगों को अपने बुजर्गों की उस सांस्कृतिक विरासत में उस बुदिजम में वापस लाने का काम करेंगे चुकि हमारे पूरवज बौद्ध थे हम कोई धर्म परिवर्तन नहीं कर रहे हैं हम तो घर वापसी कर रहे हैं ऐसी विचारधारा जो विचारधारा हमें सोशन हमारा सोशन करती हो हमें गुलाम बनाती हो हमारी माँ बेटियों की इजजत लूपती हो ऐसी विचारधारा जो हमें कमजोर बनाती हो जो इनसान इनसान में भैद पैदा करती हो जो उच्णीच की भावना पैदा करती हो ऐसी सड़ी गली विचारधारा को अब खत्म करने का समय आ गया है जातियां कुद्रत ने नहीं बनाई जातियां इन चलाक इंसान ने बनाई अपने फायदे के लिए चुकि पुरे दुनिया में जातियां नहीं है भारत और भारत के सब कॉंटिनेंट में जातियां है जहां बारत से जाके लोग बस गए उन्होंने जातियां पैदा कर दी वरना पुरी दुनिया में जातियां नहीं है तो अब समय आ गया है उन्होंने अपने फायदे के लिए जातियां बनाई और हम बट गए आज जब हमें पता चल गया हम सब के पूरवज एक थे हमारा खून एक है तो अब जातियों को खतम करने का समय आ गया है हमने संकल प्या जाती तोड़ो समाज जोड़ो इस मुमेंट को पूरे देश में हम फैलाएंगे और आने वाले पांस साल के अंदर अंदर कम से कम दस करोड़ लोगों को बुदिजम में अपने सांस्किर्टिक विरासत में अपने बुजर्गों के धम्मे में वापस लाने का हम काम करेंगे उसी के तहट आज का ये धम्म चर्चा इसलिए रखी थी कि हम एक पॉलिटीशियन भी हैं हमारी नियत पे कुछ लोग सक कर सकते हैं तो हम इस धम्मे के काम को बुद बिक्सों के माध्धम से इसको आगे बढ़ाएंगे उसमें जो भी कुछ करना पड़ेगा हम करेंगे पूरी टीम बनके हमारी काम करेंगी पूरी टीम जुटेंगी सारे संसादन भी हम सो लोग मिल के जुटाएंगे लेकिन इस प्रोग्राम का जो आयजन इतना बड़ा दुनिया का सबसे बड़ा जो आयजन होने वाला है उसका नेतर तो हमारे बहुत बिक्सो करेंगे उस पे चर्चा करने के लिए आज हमने ये दम संसद रखी थी और हम चाते अभी तो गिने चुने कुछ लोग बुलाएं है अगले मिटिंग आने वाले दो महीने के अंदर अंदर अंबेट कर भवन पे रखेंगे जिसमें कम से कम पानसो बहुत बिक्सों को हम बुलाएंगे कुछ यहां आज बिंदू आप लोगों ने उठाएं है जिसकी चर्चा अक्सर उपासक लोग करते है इसमें कोई संदे नहीं है कि आचरणे में उपासकों के बुधिजम नहीं है और आचरणे में विक्वों के भी बुधिजम दिखता नहीं है उनके धरमगुरु जब बोलते हैं मंच में हजारों की संक्या होती है तो उनकी वानी में ऐसा क्या है कि लो घंटों घंटों तक उनको बैटके सुनते हैं ऐसा नहीं है कि हमारे पास काबिल बुधिजम नहीं है एक्चिली हमने व्यवस्ता नहीं बनाई हम सब लोग स्वार्थी हो गए है बिक्सू को मैं समझतो हमें सम्मान देना चाहिए और बिक्सू को जब हम सम्मान देंगे उनको किसी तरह की दिक्कत होने नहीं देनी चाहिए बिक्सू भी मठादीश ना बने वो भी ध्यान रखेंगी दो महीने एक बोध विहार में तो फिर दो महीने किसी दूसरे में फिर तीसरे में और फिर वो जहां रहें वहां उपासकों का ये फर्ज बनता वो खुद ध्यान लखें कि बहुत बिक्सू खाना डेली कहा खाएंगे प्रवचन कहां होगा प्रवचन चलते रहने चाहिए जब धंदेशना होगी रेगुलर होगी तो समाल में धंब का संचार होगा अब ना तो कहीं धंदेशना है और कई बार तो ऐसा होता कि कहीं न कहीं एक जुकी सिस्टम बिगड़ गया है बोद बिक्सू भी आपस में बहस पे उताराते हैं और सारवचन एक तरीके से उताराते हैं तो जो संदेश पोजिटिव जाना चाहिए वो नेगेटिव चला जाता है इसमें किसी को मैं दोस नहीं देना चाहता हूँ ना मैं बिक्सू को देना चाहता हूँ मैं तोसे भी यह कहना चाहता हूँ कि हमें खुद को इसको सुधारा है हम लोग मिलके सुधारेंगे उपासक भी अपनी जिम्मेदारी को आहसास करें और अपने आचर्ण में सुधार लाएं और बिक्सू भी जादा से जादा अध्यन पे ध्यान दें और अध्यन करके धंब देसना में लोगों को धंब क्या है धंब की लोगों को जरूरत क्यों है बुदीजमी क्यों सरवत्तम है ततागत ने कितने साले दश्टान तो बोले हैं ततागत हमेशा सवाल पूछ के दूसरे के सवाल का जवाब दे दिया करते थे तो उस तरह की चीज़े हमें अपने अंदर भी डवलप करनी है तब मैं समझता हूँ बुदीजम आगे बढ़ेगा चुकि सरवत्तम तो बुदीजमी है और सरवत्तम होने के बावजुद अगर नहीं बढ़ रहा है इसके लिए कही ना कही हम स्वेम दोसी है हमें खुद इसके उपर विवेचना करनी होगी इस पर चिंतन करना होगा हो सेके तो कुछ पांच साथ लोगों की बंदेजी कमेटी बना दो जो इस पर चिंतन करके एक रिपोर्ट प्रस्तुत करें कि कहां कहां गलतिया है समाज से क्या गलतिया हो रही है उपासकों से क्या गलति हो रही है बोद बिक्सों से क्या गलति हो रही है इसका समाधान क्या है चाहे उसका समाधान का एक हिस्सा बोद बिक्सों का ट्रेनिंग सेंटर हो या दूसरा हो जैसे लोग कहते हैं कि मैं विपस्तना करके आया हूँ अब मन बड़ा सांते और जरासी बात पर गुस्ताओं के लड़ने लग जाए यह बहुत बिक्सु भी आपस में लड़ने लग जाए तो फिर आप आचरन में आपके बुदिजम तो नहीं है विपस्तना मैं समझता हूँ सांती आदमी के दिमाग में है लोग दुनिया में ढून रहे हैं ततागत बुद्ध ने जो इतने दिन तक बैठके तपस्या की तो वो जो जबाब मिले उनके अंदर से आए है वो कहीं बहार से नहीं आए जबाब जबाब उन्होंने खुद खोजे है उन्होंने अपने आप चिंतन किया है तो हमें भी चिंतन करना पड़ेगा हमें खुद को अपने अंदर के विकारों को दूर करना पड़ेगा हमारे भासा में सरलता होनी चाहिए मिठास होनी चाहिए कन्विंसिंग होनी चाहिए हम जो बोलते हैं वो दूसरों को सुनने में अच्छा लगे लोग आदा घंटे तक हेले न वो चाहें कि वो बोलता रहे हम सुनते रहें तब हमने समझो कुछ अरजित कर लिया है अब हम इसलायक हो गए हैं कि हम धम देशना देके दूसरों को करना सीख गए है यह चीज हमें डवलप करनी पड़ेगी और अगर कहीं पे ऐसा एक ट्रेनिंग केम्प बनाने के ज़रूरत पड़ी जहां से हम बहुत बिक्ष्णों को ट्रेनिंग दें उससे पहले मैं चाहता हूं कि जो पास है कि उनको भी ट्रेनिंग की ज़रूरत है आज RSS इसलिए आगे बढ़ रहा है चुकि उनके पर्मानेंट ट्रेनिंग सेंटर है उनकी ट्रेनिंग कंट्यूर्स चलती रहती है वो लाइफ प्रोसेस है उनगोई प्रोसेस है वो कभी बंद नहीं होता हमारी प्रोडम यह हमारा पर्मानेंट कोई स्ट्रेक्चर नहीं है पर्मानेंट कोई ट्रेनिंग सेंटर नहीं है लेकिन मुझे खुशी है कि मिशन जैभीम ने बहुत तेज गती से इस दिसा में काम किया है और दिल्ली के अंदर मिशन जैभीम के सारे सातियों ने अपने बैंक से अकाउंट से चेक काट कर एक नम्मर मिमानदरी से दिल्ली के अंदर एक लगबग साड़े पाच बिगा जमीन खरीदी है जिसमें हम पर्मनेंट केडर सेंटर इस्थापित करने वाले हैं जहां हमारे समाज के युवा या बुजर्ग भी हो वो ट्रेनिंग सेंटर में जाएं एक महीने का कोर्स करें पंदरे दिन का कोर्स करें मिशन जाएं भी मुनके खाने सोने सारी वेबस्ता वहीं पर करें और वहाँ एक study का एक अलग से library भी हो कि हम training भी लें और साथ में खाली time में दो-तिन घंटे अध्यन भी करें तो इस दिसा में हम काम कर रहे हैं जरुत पड़ेगी तो बहुत बिर्शो के training के लिए भी हैं एक वेबस्ता जल्दी हम भविस्ते में बनाएंगे लेकिन मुझे आपकी हमारी पूरी टीम को जो पूरी मिशन जैभीम की टीम है सुबास आ रहे हैं जी हमारे एक बार खड़े होंगे राश्टी अध्यक्स हैं मिशन जैभीम के और आप दिल्ली जलबोर्ट से चीफ इंजिनियर की पोस्ट से रिटार हुए हैं समता सेनिक दल में पिछले 25 साल से जुड़े रहे हैं समता सेनिक दल के राश्टे सेचे तक रहे हैं और जो चीफ इंजिनियर रहे तो पूरे दिल्ली को पानी पिलाने को कैसे पहुचाना है पानी गर गर तक उनको अच्छा अनुभव है तो हमने सुचा कि वो इतने अनुभव वसील हैं तो उनकी ग्यान काम इस्तेमाल करके पूरे देश में बुदिजन को फैलाने के लिए मिशन जैभीम को आगे बढ़ाएंगे तो इतने काबिल साथ ही हमारे पास है आँ बैठिये अभी किसी की परिवार में डेथ हुई है जिसकी सोकसवा सायद है तो हमारे जो राष्टे मासची जो बैटे हुए थी मेरे बगल में कुछ देर पहले बीपी मौरे बीपी निगम साब वो डेटी सी से चीफ जनरल मेनेजर की पोस्ट से अभी रिटार हुए है पहले वेक्ति उस पोस्ट तक हमारे समाज के पहुँचे उसके उपर आई एस एमडी होता है तो वो वह से रिटार हुए मैंने का तुम धम का काम और समाज का काम करो वो राष्टिय महासची है और बहुत अच्छे से वो अपने जिम्मेदारी को अंजाम दे रहे हैं तो स्पानकर जी हैं लेक्चरार रिटार हुए हैं आप संगठन का काम मिसन जैभीम का देख रहे हैं रोसन लाल सागर जी है मिसन जैभीम के उपाद्दस की भूमी का निवारे हैं उर्दर प्रदीप सागर जी है और मलब पूरी के पूरी टीम है और सारे वेल क्वालिफएड लोग हैं समर्पित लोग हैं और सब लोग सिर्फ ये चाते हैं भारत बौद्दे में बने हैं हमारा सिर्फ इतना सपना है भारत बौद्दे में बने और जो गोरो साली राष्ट की एक हमारी पहचान भारत की बुद्दे के सासन में थी वोई भारत की गोरो साली पहचान वापस आए उसके लिए हम काम करेंगे तो जल्दी दो एक महिने के अंदर कम से कम पान सो बहुत बिक्षू की संगती हम बेट कर भावन पे हम लोग रखेंगे और आप लोग विचार करके बीच बीच में हम लोग आपस में बात करेंगे कि यह जो बुद्दिज्म का दस करूड बौद्द बनाने का सपना कैसे पूरा हो इसमें आपकी विचार की बहुत ज़्यादा जरूरत हमें पड़ेगी चुकि हम आपके नितर्प में इस कार्मा को चलाना चाहते हैं कुछ लोगों ने मेरे से सवाल किया कि आप बोल तो रहे हो दस करूड लोग का आईजन कहा करोगे इतनी बड़ी जगा कहा है तो मैं आपको बताओं मैंने उनको जवाब दिया कि लोग जब साधी के लिए डेट दिखवाते हैं ब्रहमन से तो एक सीजन होता है जब साधी की डेट एक दिन के अंदर लाको लाको साधी होती है और उनमें करोड़ों लोग एक साथ इखटा होते है जिन इस्थानों पर वो करोड़ों लोग इखटा होते है उनी इस्थानों पर हमारे करोड़ों लोग बहुत दधम की दीखसा लेने के लिए इखटे होंगे देश के जितने स्टेडियम है जितने playgrounds हैं, जितने embedkar भवन हैं, जितने कबीर भवन हैं, जितने रविदास भवन हैं, जितने बहुत दिविहार हैं हम सारे के सारे community hall हैं, हम एक साल पहले book कर लेंगे 2024 में पूरे दुनिया का international media उसको coverage करेगा, live telecast पूरे दुनिया के अंदर उसका होगा इतना बड़ा आयजन हम लोग करना चाहते हैं, लेकिन हम चाहते हैं कि उसको नेतर्त हमारे बहुत बिखु करें, बिखु संग करें हम आपके नेतर्त में इस आयजन को आगे बढ़ाना चाहते हैं, लेकिन इसके लिए बड़े धैरे की जरूरत है अनफोचनेटली हमारे उपासकों में भी, और कई बार माफ कीजेगा बहुत बिख्शमों में भी, धैरे की थोड़ी सी कमी है हम लोग धैरे सिखें, एक व्यक्ती बोल रहा है से बोलने दो जब उसकी बात पूरी हो जाया, आपको जो तुरूटियां लग रहे हैं उसके बाद में चर्चकी जा सकती है लेकिन उसको बोलते हैं को बीच में रोकना, ये कदापी उचित नहीं है हमको हर आचरन में हर चीजों को सुधारना है जब हम पंचसिल की बात करते हैं, तो उसको सबसे पहले दुधारन हमें खुद करना होगा मैं खुद अपने उपर पंचसिल का पूरा पालन करने का प्रयास करता हूँ मुझे ये नहीं मालूम है कि मैं 100% कर पा रहा हूँ लेकिन ये ज़रूर मालूम है कि मैं 80% से ज़्यादा पंचसिल का पालन ज़रूर कर पा रहा हूँ चुकि कई दफ़र जूट जो है किसी के फायदे के लिए भी बोलना पड़ जाता है लेकिन किसी को नुक्सान पहुँचाने के लिए कभी जूट नहीं बोलते हैं वेविचार हम बिलकुल नहीं करते, चोरी हम नहीं करते, हिंसा वानी से या करम से वो भी हम नहीं करते लेकिन नसा किसी प्रकार का हम नहीं करते, लेकिन जूट जरूर कभी-कभी जब लगता है जिस जूट को बोलने से कुछ फायदा रहेगा नुक्सान नहीं होगा मुझे बहुत खुसी है कि आप सब आए और अगला जो हमारी मीटिंग हो मैं एक निवेदन जरू करता हूँ कि कुछ बहुत बिक्सु जो प्रभावसाली है ऐसा नहीं कि नॉलिज नहीं नॉलिज तो हो सकता जाद रतर को हो नॉलिज होना अलग बात है और प्रभावसाली त कि मैं अच्छे प्रभावसाली तरीके से बोलने वाले से ज़्यादा पूरे केस को फड़ा हुता है उसको नॉलिज भी होती है उसको लगता भी हमें पूरी बात नहीं कह पाया तो अपनी बात को प्रभावसाली तरीके से कहना एक आर्ट है यह आर्ट हमें अपने जिन पर जर्चा होगी, नहीं हो सकती, चाहे हम केबल दो speaker रखें, हम को सीखने आये हैं, मैंने अपनी वाइफ को का भी आप भी आना, वाइफ बेटी है, बेटा बेटा है, उनको घर जाके वो मुझे ये ना कहें, कि को सीखने को तो मिला ही नहीं, वो ये कहें कि आज का दिन बड़ा सारगर्वित रहा, चर्चा जो थी बहुत सारगर्वित थी, आज मैंने कुछ नया सीखा है, अगली बार जब भी हो बताना हम भी टाइम से पहले पहुँचेंगे और सुनेंगे, तो ये चीज आनी जरूरी है, मैं पूरे इमानदारी के साथ, पूरे आपको संबान करते हुए, मेरा इरादा किसी को चोट पहुचाने का बिलकुल नहीं है, लेकिन हमें बुद्धिजम को जिस उचाई पे ले जाने का हम सपना देख रहे हैं, उसके लिए कुछ चीजें तो हमें तैय करनी होंगी, कुछ सिस्टम तो ऐसा बनाना होगा ताकि हमारा मुमेंट उस दिसा में आगे बढ़े, हमें ये तो जरूर करना होगा कि समाज में चर्चा सुरू जाए, कि भी इस बार हम अपने हाँ धम देखना करवाएंगे, और वो भंते जी बहुत अच्छा उपदेश देते हैं, भाई उनको जरूर बलाना, तो ऐसे कुछ बिक्सुम हमारे बन जाए, कि वो अगर एक बार बन्च पे बैठके अपना धम देखना सुरू करें, तो सामने एक दम सान तो के सब लोग बैठके सुने, अगर किसी को टॉयलेट भी जाना तो यह सुचे है, पूरा सुनू तब चला जाओंगा, यह मलब भावना सामने वाले के अंदर ऐसे भाव पैदा हो जाए, कि बिना सुने में उठूंगा नहीं, तब समझिएगा कि हम सही दिसा में बढ़ने लगे हैं, तो इनी सब्दों के साथ इस आसा,